So yeah guys welcome back to the YouTube channel Sunny Capture. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, अगर आपने अपने iPhone में iOS 17.2.1 इंस्टॉल करा हुआ है और यहाँ पे आप लोगों को Battery drain का अगर इशू देखने के मिल रहा है तो आज की इस वीडियो में आपको टिप्स बनाने बताने वाला हूँ कैसे आप लोग इसे फिक्स कर सकते हैं और अपनी battery life को एक लॉन्ग लास्टिंग battery life बना सकते हैं। तो गाइस अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। तो चलते हैं इस वीडियो की तरफ बिना किसी देरी के साथ। जो गाइस हमारी सेटिंग्स होने वाली है वो हमारी सेटिंग्स ऐप में होने वाली है, तो आपको सेटिंग्स ऐप ओपन कर लेना है। उसके बाद चलते हैं हम आप लोग अपनी पहली टिप की तरफ। तो पहली टिप में अगर आपको बैटरी सेव करनी है तो प्राइवेसी से जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रैकिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ से आप लोग इन सभी टॉगल्स को ऑफ कर सकते हैं और यहाँ से डायरेक्टली आप लोग अलाउड Request टू टास्क इसको भी आप लोग ऑफ कर सकते हैं। इसके वजह से भी आपके यहाँ पे बैटरी सेव होगी, क्योंकि ये लोग यूज़ करते हैं आपके बैकग्राउंड्स में, तो इसे भी आप ऑफ करके रख सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को ऐप्स ट्रैक नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पे आपकी बैटरी ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। तो दूसरी टिप की बात करें तो यहीं पे आप लोगों को लोकेशंस एंड सर्विसेज देखने की मिलती हैं, आपको उस पर टैप करना है। अगर आप लोगों को ऐप यूज़फुल लगते हैं, यहाँ पे आपका अगर लोकेशन यूज़ होता है, आपको मैंडेटरी ये ज़रूरी है, तो आप लोग यहाँ से उन्हें ऑन कर सकते हैं। और गाइज अगर आपको लगता है कि आपके यहाँ पे कोई भी एक ऐप है जो आप लोग नहीं चाहते हैं कि वो यूज़ करे लोकेशन, तो यहाँ पे आप लोग नेवर रख सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग काफ़ी सारे यहाँ पे आप आस्क नेक्स्ट टाइम और when I sure भी रख सकते हैं। और अगर आपको नहीं चाहिए कि कोई भी ऐप आपकी लोकेशन को ट्रैक करे, तो यहाँ पे आप लोकेशन सर्विसेज को यहाँ से डायरेक्टली टर्न ऑफ कर दीजिए। यहाँ पे टर्न ऑफ का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको टर्न ऑफ कर देना है और यहाँ से आपकी सारी लोकेशन हो जाएंगी ऑफ। तो गाइस अगर तीसरे सेटिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको आ जाना है जर्नल्स में। जर्नल्स में आ जाने के बाद यहाँ पे आपको आ जाना है बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश में और यहाँ से आप लोगों को यहाँ पे टैप करना है ऐप रिफ्रेश में और यहाँ पे आप लोग वाईफाई सेलेक्ट कर सकते हैं और ऑफ पे आप टिक कर दीजिए। यहाँ से आपको बैटरी सेव का काफ़ी अच्छा देखने के मिलता है, क्योंकि यहाँ पे आपके जितने भी ऐप हैं ये बैकग्राउंड में रन करते रहते हैं और रिफ्रेश होते रहते हैं, जिसकी जिसकी वजह से यहाँ पे आप लोगों को बैटरी में काफ़ी ड्रेन देखने को मिलता है। तो इसे मैं बताता हूँ, आप इसे टर्न ऑफ ही रखिए तो अच्छा रहेगा आपकी बैटरी के लिए। गाइस अगर बात करें चौथी सेटिंग की, तो यहाँ पे आपको आ जाना है अपने साउंड एंड हैप्टिक्स में। साउंड एंड हैप्टिक्स में आने के बाद यहाँ पे आपको चले जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आ जाना है कीबोर्ड फीडबैक में और यहाँ से इन दोनों टॉगल्स को ऑफ कर देना है। यहाँ से आपकी जो वाइब्रेशन होती है वो ऑफ हो जाती है और इससे भी आपकी बैटरी सेव होती है। और गाइस बात करें लास्ट टिप की, तो यहाँ पे आपको आ जाना है मोबाइल सर्विसेज में। मोबाइल सर्विसेज में आने के बाद यहाँ पे आपको आ जाना है मोबाइल डेटा ऑप्शंस में और यहाँ से आप लोगों को वॉइस डेटा में एंड वॉइस एंड डेटा में आ जाना है और यहाँ से आप लोगों को फोर जी सेलेक्ट करके यहाँ पे आप लोग वोल्टी सेलेक्ट कर सकते हैं। और जो गाइज iPhone से अपर 11 से अपर लेवल का iPhone है, तो यहाँ पे उसमें iPhone में ऑटो भी होता है, तो आप लोग ऑटो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइज ये थी iOS 17.2 की बैटरी सेविंग टिप्स। तो गाइज इन्हें आप लोग इनेबल कर लीजिए। गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। तो गाइज मैं मिलता हूँ तुम्हें अगली वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम। अपना ख्याल रखिए।